subscribe कीजिए Gardening boy यूट्यूब channel को और दबाएँ बेल का आइकन और उसे सेलेक्ट करें ऑल ऑप्शन पे ताकि आपको हमारी वीडियो सबसे पहले मिल सके।
सभी दोस्तों का welcome करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पे Gardening boy पे। तो उम्मीद करता हूं आप लोग अच्छे होंगे, अच्छे अच्छे कामों में बिजी होंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो बहुत अच्छी होने वाली है। आज हम चलते हैं Gardening shop पे, जहां पे आपको सभी तरह के गमले मिल जाएंगे, बहुत अच्छे रेट पे मिलेंगे। तो दोस्तों बहुत दिनों से हमने कोई वीडियो भी नहीं बनाई थी क्योंकि कहीं हम जा ही नहीं पा रहे थे नर्सरी पे, क्योंकि कोरोना फैला हुआ था और कोरोना अभी भी चल रहा है। तो अभी हम अपनी कुछ सेफ्टी से जाएंगे। तो दोस्तों आप ये वीडियो ज़रूर देखिए, आपको बहुत ही अच्छी वीडियो लगेगी। अगर आपको होलसेल के लिए गमले चाहिए तो भी आप वहाँ से ले सकते हैं। हर तरह के, हर साइज़ के गमले, हर डिज़ाइन के गमले आपको वहाँ पे मिल जाएंगे। तो दोस्तों हम जाते हैं और हमारी यही गाड़ी है, अपाची फोर भी है, इसी पे हम दोस्तों जाएंगे। तो दोस्तों काफ़ी दिनों से ये भी नहीं चली है। तो दोस्तों वीडियो के लास्ट में आपको वहाँ का एड्रेस भी दे दूँगा, आप वहाँ फ़ोन करके भी पता कर सकते हैं। आप कोई भी गमला चाहिए या कोई आपको फर्टिलाइज़र चाहिए तो वहाँ सभी तरह की Gardening प्रोडक्ट अवेलेबल हैं। तो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपसे एक बात और कहना चाहता हूं दोस्तों कि आप हमारे चैनल को subscribe ज़रूर करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि हमारे सब्सक्राइबर हैं जो कि बढ़ सकें। तो दोस्तों चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
तो फाइनल दोस्तों हम पहुंच गए हैं नर्सरी के पास। तो ये देखिए स्टार्टिंग में ही आपको गमले रखे हुए मिल जाते हैं। तो स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो, एक एक करके आपको गमले का रेट भी बताएंगे। तो वीडियो आप लास्ट तक देखिए ताकि मैं आपको यहाँ का एड्रेस भी दे सकूं और नंबर भी दे दूंगा ताकि आप कॉल कर सके यहाँ पे। तो ये देखिए दोस्तों ये कंपोस्ट का पैकेट है। तो ये पचास रुपये का पैकेट है, इनका पाँच के जी इसका है वेट है जो। तो आप ये हर प्लांट में डाल सकते हैं, चाहे वो इंडोर हो, आउटडोर हो, चाहे फ्रूटिंग प्लांट हो, हर प्लांट में आप ये खाद डाल सकते हैं। उसके बगल में आप देख सकते हैं ये दो के जी का है और इसका प्राइस इन्होंने तीस रुपये रख रखा है। तो आप पाँच के जी वाला लें, पचास रुपये है, अच्छा है। तो आप ये खाद लें, बहुत बढ़िया खाद है, आप किसी भी प्लांट में डालें और ऑर्गेनिक है, कोई केमिकल इसमें नहीं मिला हुआ है। तो आप यही खाद लें, अच्छा है। तो इधर देखते हैं, इधर देखिए दोस्तों ये हैंगिंग पोट है। तो इसकी प्राइस इन्होंने रख रखी है पचास रुपये। तो काफ़ी अच्छे साइज़ है, मजबूती भी बहुत अच्छी है इसकी। तो मैं यहाँ से ले जा चुका हूँ पिछले बार।
चार हैंगिंग पोट में ले गया था तो इसको जो छत पे हमारे ग्रिल होती है, उसी में हैंग कर देना होता है इनको और अच्छे से इसमें प्लांट लगा दो और बहुत बढ़िया से प्लांट चलते हैं। तो आप ले सकते हैं, इसकी भी प्राइस इन्होंने पचास रुपये रखी है और हर तरह के आपको कलर मिल जाएँगे। तो ये देखिए, इधर गमले कुछ रख रखे हैं, जैसे आपने अगर इंडोर लगाना है, कोई प्लांट, छोटा सा प्लांट लगाना है, आपको रसोई में लगाना है या ड्राइंग रूम में लगाना है तो उसके लिए ये देखिए बहुत अच्छे डिज़ाइन में जो है कि गमले यहाँ मिल रहे हैं। तो इसका साइज़ जो है कि आठ इंची है और इसकी प्राइस जो है पचास रुपये है। तो ये भी आपको हर कलर में यहाँ पे मिल जाएँगे, आप चाहें अपने मनपसंद का कोई भी कलर निकलवा सकते हैं। तो इधर देखिए और भी कई साइज़ के यहाँ पे रख रखे हैं गमले तो इसका बीस रुपये है। और ये देखिए, ये बहुत खूबसूरत सा गमला दिखाता हूँ आपको। तो ये देखिए, इसकी प्राइस इन्होंने अस्सी रुपये रख रखी है और काफ़ी खूबसूरत गमला है। आप देख सकते हैं, ये टोकरी नुमा बना हुआ है। तो इसमें भी आप प्लांट लगा सकते हैं अपने ड्राइंग रूम के लिए तो बहुत अच्छे ही गमले हैं इंडोर के लिए तो आप ज़रूर यहाँ आएँ एक बार और चेक करें। तो दोस्तों ये देखिए, अगर आप कोई अपने प्लांट पे कोई दवाई छिड़कना चाहते हैं तो उसके लिए यहाँ स्प्रे बोतल मिल जाएगी। इसकी प्राइस उन्होंने डेढ़ सौ रुपये रख रखी है, तो आप भी इसे भी ले सकते हैं। और इधर देखिए, मनी प्लांट के पत्ते बड़े करने के लिए हमको ये स्टिक लगानी पड़ती है, तो ये स्टिक यहाँ पे मिल जाएगी आपको मीडियम साइज़ की पचास रुपये की। और रेट के बाइस से आपको ये बढ़ती रहेगी, चाहे आप बड़े साइज़ की लेंगे तो रेट ज़्यादा लगेगा, बाकी मीडियम साइज़ की आपको पचास रुपये मिल जाएगी। काफ़ी अच्छी ये है स्टिक, तो आप यहाँ पे आके इसे भी देख सकते हैं। और इधर देखिए, अगर आपको सब्जी के कुछ लगाने हैं प्लांट तो इनके लिए ये गमले यहाँ पे रख रखे हैं इन्होंने, तो आप ये दीवालों पे रख सकते हैं। अच्छे साइज़ के गमले हैं जो कि हवे में गिरते भी नहीं हैं और इनमें आप कोई भी सब्जी लगा सकते हैं, पालक, मेथी, किसी भी। तो इधर देखिए, हर तरह के ये देखिए गमले रखे हुए हैं हर डिज़ाइन के। तो ये जो सामने आप गमला ये देख रहे हैं, ये है दस इंची का गमला है, जिसकी प्राइस इन्होंने रख रखी है अस्सी रुपये। तो काफ़ी अच्छे साइज़ का गमला है और काफ़ी खूबसूरत है। ये देखिए, इधर भी कुछ गमले मिल जाएंगे आपको। तो इधर देखिए हैंगिंग पोट है, जिनकी स्टार्टिंग पचास रुपये से है, अस्सी रुपये तक है यहाँ पे गमले, वो सॉरी हैंगिंग पोट। तो आप देख सकते हैं कि आप कोई भी साइज़ का हैंगिंग पोट ले सकते हैं। ये देखिए, ये पचास रुपये इसकी कीमत रख रखी है इन्होंने। और ऊपर देखिए आप, ये कुछ साठ वाले लगे हैं और कुछ अस्सी वाले भी लगे हुए हैं। तो इनमें देखिए चैन लगी हुई है, काफ़ी मजबूती बढ़िया है इनकी। आप अगर एक बार ले लेते हैं तो आपके दो साल तक ये चलेंगे ज़रूर। तो इधर देखते हैं, काफ़ी बड़ी इनकी दुकान है, आप ज़रूर एक बार आए और आपको दिखा देते हैं। ये देखिए, इसकी प्राइस इन्होंने अस्सी रुपये रख रखी है। तो आप इसको एक ग्रिल पे लगा सकते हैं, इसमें कोई प्लांट लगा के। तो आप देख सकते हैं कुछ इस नुमा इसका साइज बना हुआ है, तो आप इसको लगा सकते हैं।
तो इधर देखते हैं, इधर भी कई साइज़ के गमले आपको मिल जाएँगे। यहाँ पे ये देखिए, ये गमला है, इसकी प्राइस इन्होंने डेढ़ सौ रुपये रख रखी है, काफ़ी बड़े साइज़ का गमला है। तो और भी दिखाते हैं आपको गमले, आपको वीडियो में ज़रूर वीडियो हमारी दोस्तों लाइक कीजिए। तो दोस्तों देखिए, ये नॉर्मल है जो कि तो नॉर्मल साइज़ के गमले आप देख सकते हैं, ये जो बीस रुपये से इनकी स्टार्टिंग है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको नॉर्मल मिल जाते हैं। ये आउटडोर के लिए हैं, आप लगा सकते हैं, आउटडोर कोई भी प्लांट इनमें लगा सकते हैं। तो ये भी अच्छे खासे चल जाते हैं, दो साल तक चल जाते हैं आपके। उसके बाद इनकी जो प्लास्टिक है वो ख़राब होने लगती है। तो छत पे ज़्यादा वज़न ना हो उसके लिए हमको प्लास्टिक की गमले सही लेने चाहिए, ताकि हमारे छत पे ज़्यादा वेट ना पड़े। तो दोस्तों इधर देखिए, ये दोस्तों ये है, ये पूरा सेट बना हुआ है ये। तो इसमें देखिए चार गमले इन्होंने लगा रखे हैं। तो ये अपनी बालकनी में वगैरह में आप लगा सकते हैं। चार गमले इसमें लगे हुए हैं। तो इसका प्राइस जो इन्होंने साढ़े चार सौ रुपये रख रखा है।
स्टैंड का क्या रेट होगा?
तो ये देखिए प्लास्टिक के गमले लगे हुए हैं और जो ये लोहे के जाल से बना हुआ है तो काफ़ी खूबसूरत है।
इसमें चार चार गमले आ जाएँगे ना।
अगर इनमें चारों में हम अपना प्लांट लगा देते हैं तो काफ़ी अच्छा खूबसूरती दिखाएगा ये।
और
तो आप ये भी यहाँ पे ले सकते हैं। बाकी यहाँ पे देखिए ये लाइन से इन्होंने हैंगिंग पोट लगा रखे हैं।
ये इनके क्या रेट हैं?
तो ये भी अलग अलग रेट के अलग अलग साइज़ के हैं। तो इनकी जो गहराई है वो अच्छी है। तो अलग अलग साइज़ के हैं। ये देखिए, ये बहुत बड़ा गमला है। तो इसको साढ़े तीन सौ रुपये और ये देखिए इसके बगल में इसका प्राइस है तीन सौ रुपये। बड़े साइज़ के गमले हैं, इसमें आप बड़े प्लांट लगा सकते हैं। तो ये देखिए काफ़ी अच्छी प्लास्टिक है जो इसकी क्वालिटी। तो इधर देखिए ये लक्की बैम्बू होता है दोस्तों, अगर आपने अपने टेबल पे रखना रखना चाहते हैं या ड्राइंग टेबल पर तो उनके लिए ये बहुत अच्छा है लक्की बैम्बू। और इसका इनने जो रेट है वो भी बहुत कम रख रखा है, पचास रुपये है। अभी ये माल आया है इनका, तो ये देख सकते हैं पचास रुपये इन्होंने रेट रख रखा है। और ये मेरे सामने ही अभी कुछ प्लांट उतरे हैं गाड़ी से, तो ये देखिए इसके नमी जड़ों को देने के लिए इन्होंने कुछ इसमें डाल भी रखा है। तो आप देखिए पचास रुपये ले सकते हैं। और इसका मैं पूरा भी आपको सेट भी दिखा देता हूँ, जो आपको यहाँ पे सेट भी इनका मिल जाएगा। तो देखिए दोस्तों, अगर आप होल सेल के लिए लेना चाहते हो, इनकी पूरी गोदाम है, तो आपको यहाँ होल सेल पे सारे गमले मिल जाएंगे। किसी भी साइज़ का आप गमला लेना चाहते हैं तो होल सेल पे आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो देख सकते हैं हर साइज़ के हर कलर के आपको गमला लेन, लेना, ले सकते हैं। तो आप यहाँ पे इनका मैं एड्रेस आपको दूंगा लास्ट में, तो आप ज़रूर यहाँ कांटेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे आपको, और देखिए इधर देखिए इधर इन्होंने कुछ खाद रख रखी है।
ये देख सकते हैं आप यहाँ पे, इसकी मैं आपको कभी और जानकारी दूंगा। और इधर देखिए, मैं कह रहा था आपको ये इनका पूरा सेट लग के बैम्बू का, तो ये देखिए यहाँ पे ये इन्होंने कांच के एक से लगा रखे हैं कांच के शीशे में। और ये देखिए इसका इनने जो रेट रख रखा है वो डेढ़ सौ रुपये रख रखा है।
इसका क्या रेट है?
तो इसके नीचे देखिए ये इन्होंने कुछ रंग बिरंगे पत्थर भी डाल रखे हैं जो कि इसकी खूबसूरती को बहुत बढ़ा रहे हैं।
पूरा नीचे ये जो पड़े हुए हैं।
और इसमें हल्का पानी पड़ा हुआ है, तो आपको भी ऐसे ही लगा के रखना है, काफ़ी खूबसूरत है। तो आप ले सकते हैं। इनकी प्राइस उन्होंने जो है कि डेढ़ सौ रुपये रख रखी है। अगर आप कुछ प्राइस कम ज़्यादा करवाना चाहते हैं तो हमारे चैनल का नाम बता के आप यहाँ पे कुछ कम करवा सकते हैं। तो यहाँ के ओनर से आपको मिला देते हैं, ये हैं यहाँ के ओनर, इनका कार्ड आपको दिखा देते हैं, तो उससे आप कांटेक्ट कर सकते हैं। तो ये है इनका कार्ड है, तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं इनको। तो ये देख सकते हैं इनका नंबर भी यहाँ पे दिया हुआ है। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें। फिर मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक हैप्पी Gardening.